हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले Central Bank of India की तरफ से एक नई भर्ती safai karmchari की 10वीं पास के लिए निकल कर आई है। तो ऐसे में अगर आप भी 10वीं पास हैं तो आपके लिए यहाँ पर एक न्यू वैकेंसी आ चुकी है Central Bank of India की तरफ से safai karmchari की। तो इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे कैसे आपको घर बैठे अपने mobile से इसका online application form step by step fill up करना है। आपको अच्छी खासी यहाँ पर सैलरी मिलेगी safai karmchari के लिए और योग्यता केवल 10वीं पास है। तो अगर आप भी 10वीं पास है तो ये जरूर फॉर्म फिलअप कर लीजिए। ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और हर राज्य में यहाँ पर वैकेंसी निकल कर आई है। तो चलिए ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट की बात करें तो 9 जनवरी 2024 लास्ट डेट रखा गया है। इसके पहले ही आपको अप्लाई कर लेना है। अप्लाई करने के लिए आपको इसके ऑफिशियल website पर आना होगा, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक चीज़ और बता दें, अगर आप mobile से अप्लाई कर रहे हैं तो सबसे पहले अपने mobile का आप Desktop mode on करके mobile ko rotate कर लें, ऐसे हॉरिजॉन्टल कर लें, तभी आप इस फॉर्म को mobile से फिलअप कर पाएंगे। लैपटॉप से आप चाहे जैसे फिलअप कीजिए, mobile से फिलअप करने का मैंने तरीका आपको बता दिया। अब यहाँ पर आप आएंगे तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं click here for new registration का ऑप्शन है। इस पर आपको क्लिक करके सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना है। तो चलिए जैसे इस पर क्लिक करेंगे इस प्रकार से देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर टोटल आपका 6 स्टेप है। सबसे पहले basic detail, photo, signature upload और डिटेल है, इसके बाद प्रीव्यू है, इसके बाद अपलोड है, इसके बाद पेमेंट है। एक एक करके सारा स्टेप यहाँ पर देखेंगे, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और सभी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। केवल योग्यता 10वीं पास है, अच्छी खासी वैकेंसी है, आप जरूर अप्लाई कीजिए। अब बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले कैंडिडेट का यहाँ पर फर्स्ट नेम आपको अपने 10th के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग फिलअप कर लेना है। इसके बाद दोबारा से रिकन्फर्म कर लेना है फर्स्ट नेम को। अगर मिडिल नेम है तो मिडिल नेम और उसको दोबारा से फिलअप कर लीजिए। और लास्ट नेम, जैसे आपका मान लीजिए कुछ नाम है तो जो है आप उसका जो है फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम यहाँ पर फिलअप कर लीजिए दो दो बार करके। इसके बाद यहाँ पर फुल नेम आपका अपने आप शो हो जाएगा। इसके बाद नीचे आएंगे, आपको अपना mobile नंबर 10 डिजिट का और दोबारा से उसको रिकन्फर्म करके फिलअप कर लेना है। mobile नंबर देने के बाद नीचे आएंगे, ईमेल आईडी आपको यहाँ पर फिलअप करना है। ईमेल आईडी जो आपका फिलअप कर लीजिए। एट the great आपको इसमें नहीं लिखना है, एट the great यहाँ पर आपको ऑलरेडी लिखा है और लास्ट में जी मेल डॉट कॉम है तो यहाँ पर जी मेल डॉट कॉम आप सेलेक्ट कर लीजिए। इस प्रकार से आपका ईमेल आईडी होगा। दोबारा से यहाँ पर रिकन्फर्म करके ईमेल आईडी फिलअप करेंगे पूरा और इसके बाद एक कैप्चा कोड है, इस कैप्चे कोड को यहाँ पर फिलअप करेंगे और नीचे देख सकते हैं सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन आपको दिख रहा है, इस सेव एंड नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा और आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड दे दिया जाएगा। उसकी हेल्प से इस प्रकार का पेज आएगा, आप लॉगिन हो जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर फोटो और सिग्नेचर आपको अपलोड करना है। तो फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं आप, इसको इंस्ट्रक्शन भी दिया गया है, यहाँ पर रीड कर सकते हैं। जो फोटो का साइज होगा आपका जो है 20 से 50 के बी के बीच में होगा और सिग्नेचर का जो साइज होगा आपका 10 से 20 के बी के बीच में होगा। तो फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए यहाँ पर चूज फाइल पर आपको क्लिक करना है। फोटो सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर फोटो इस प्रकार से शो हो जाएगा। ऐसे सिग्नेचर आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर I confirm का ऑप्शन है कि आपका फोटो यहाँ पर क्लियर है और सही है, तो इस पर टिक मार्क कर लीजिए और ऐसे सिग्नेचर का भी यहाँ पर टिक मार्क कर लीजिए। इसके बाद नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए।
अब इसके बाद फ्रेंड आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले आपको जोन सेलेक्ट करना है। तो जोन यहाँ पर देख सकते हैं आपको कितने ऑप्शन मिले यहाँ पर अहमदाबाद, भोपाल, दिल्ली, कोलकाता, लखनऊ, इसके अलावा पुणे और पटना का ऑप्शन मिल रहा है। इसमें से आप कोई भी जोन सेलेक्ट कर सकते हो वैकेंसी टेबल के अकॉर्डिंग देखकर या जहाँ से आप रिलेट करते हैं। तो सिंपली मैं यहाँ पर लखनऊ सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको रीजन सेलेक्ट करना है, जोन के बाद रीजन, तो उस जोन के अंतर्गत जितने रीजन आएंगे आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे यूपी में यहाँ पर लखनऊ के अंतर्गत बरेली, इटावा, देवरिया, गोरखपुर, झांसी, कानपुर, लखनऊ, वाराणसी का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ यहाँ पर वैकेंसी है, आप इसका नोटिफिकेशन देख सकते हैं। तो इसमें से जो भी आप सेलेक्ट करना चाहें कर सकते हैं। जैसे मैं वाराणसी सेलेक्ट करता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आ जाएगा ऑटोमेटिक कि किस स्टेट में से आप अप्लाई करना चाहते हो, तो यहाँ पर आपको उत्तर प्रदेश मिल जाएगा क्योंकि ये जो है जोन उत्तर प्रदेश में पड़ता है। इसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है कि इस जोन से रिलेटेड जो लैंग्वेज है वो आपको आना चाहिए, बोलना, लिखना, पढ़ना। तो यहाँ पर जब क्लिक करेंगे तो उस रीजन से रिलेटेड जो लैंग्वेज होगा, यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे आपको, उर्दू और हिंदी। इसमें से आपको उर्दू या हिंदी दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट, एक भाषा आना चाहिए, लिखना, पढ़ना, बोलना, तो क्लिक कर लीजिए। ऐसे ही आप दूसरे स्टेट का भी देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाए कि जिस स्टेट से आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ के आप लोक, लोकल रेसिडेंट हैं, अगर हैं तो यहाँ पर यस कर देंगे। और इसके बाद देख सकते हैं आपसे पूछा जा रहा है कि दो इसके पहले 2012-13 में जब वैकेंसी आई थी safai karmchari की, उसका आप फॉर्म फिलअप किए थे, अगर किए थे तो यस करेंगे, नहीं तो इसको नो कर दिए नॉर्मल कैंडिडेट। और इसके बाद कैटेगरी आप अपना सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी आपका कैटेगरी है, general, OBC, SC, ST आप सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद अगर आप यहाँ पर जो है डिसेबल्ड कैंडिडेट हैं तो यस करेंगे और उसका डिटेल देंगे, नहीं तो नॉर्मल कैंडिडेट इसको नो कर दीजिए। और फिर नीचे आएंगे, नीचे आपका कुछ देख सकते हैं ये सब डिटेल है। तो अगर आप यहाँ पर डिसेबल कैंडिडेट है तो ये आपका सब जनरली ऑप्शन सब नो नो कुछ नहीं क्लिक होगा, ये सब क्लिक नहीं होगा आपका। इसके बाद यहाँ पर आपको डायरेक्ट आना है, फिर से यहाँ पर आपको पूछा जा रहा है तो आप कि आप कोई स्पेशल पर्सन है, तो यहाँ पर सिंपली ये भी नॉर्मल कैंडिडेट के लिए नो रहेगा, नहीं तो आप रीड कर लीजिए, इससे रिलेट करते हैं तो यस करेंगे। और इसके बाद यहाँ पर आएंगे, आपसे पूछा जा रहा है एक्स सर्विस मैन है तो यस करेंगे, नहीं तो इसको भी नो कर दीजिए। और यहाँ पर डिसेबल्ड एक्स सर्विस मैन है तो यस करेंगे, नहीं तो इसको भी नो कर दीजिए। इसके बाद ये सब नहीं फिलअप करना है, ये सब आपका क्लिक नहीं होगा क्योंकि आपने नो कर रखा है। इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप क्या डिपेंडेंट एक्स सर्विस मैन से रिलेटेड है, तो ये भी नॉर्मल कैंडिडेट के नो रहेगा। फिर पूछा जा रहा है कि आप यहाँ पर Central Bank of India के एम्प्लॉय हैं, अगर हैं तो यस करेंगे, नहीं तो ये भी नॉर्मल कैंडिडेट के लिए नो रहेगा। इसके बाद अगर आपको यहाँ पर पूछा जाए कि आपको अगर आप विडो कैंडिडेट हैं या जो है तो उससे रिलेटेड है तो आप यस करेंगे, नहीं तो इसको भी आपको नो रहने देना है। फिर यहाँ पर आपका रिलीजियन पूछा जा रहा है तो आप अपना सेलेक्ट कर लीजिए। फिर आप अगर माइनॉरिटी कैंडिडेट हैं तो यस करेंगे, नहीं तो इसको भी नो रहने दीजिए। और आपको नेशनलिटी, तो नेशनलिटी आप यहाँ पर इंडिया सेलेक्ट करेंगे। और इसके बाद जो है आपसे एक आईडी कार्ड मांगा जाएगा, तो वो आईडी कार्ड आपको एग्जाम के समय लेकर जाना है। तो यहाँ पर सबसे पहले टिक मार्क कीजिए कि आप एग्जाम के समय लेकर जाएंगे।
और इसके बाद आईडी प्रूफ देखेंगे तो इसमें कई सारा आपको मिल जाएगा, passport, Aadhaar card, PAN card, voter ID और ड्राइविंग लाइसेंस, इसके अलावा बैंक पासबुक और बहुत सारे आईडी हैं। तो जनरली आप आधार कार्ड या पैन कार्ड या वोटर आईडी दे सकते हैं। तो सिंपली मैं वोटर आईडी सेलेक्ट कर लेता हूँ। जो आईडी आप देंगे उसका यहाँ पर नंबर भी आपको फिलअप करना होगा। इसके बाद आपको एग्जामिनेशन सेंटर यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो ऑल इंडिया में सेंटर इसका बनाया जाएगा, जहाँ जहाँ वैकेंसी है उससे रिलेटेड। तो यूपी में देख सकते हैं आपको सेंटर मिल जाएगा यहाँ पर देखने को आगरा, गोरखपुर, कानपुर, लखनऊ, मेरठ, वाराणसी। इसमें से आप जो भी सेंटर चाहें सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि पेपर का मीडियम किस लैंग्वेज में आप चाहते हैं, तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जिस लोकेशन से आप अप्लाई करने उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर पेपर का लैंग्वेज होगा। जैसे यहाँ पर आपको हिंदी, यूपी में हिंदी इंग्लिश और इंग्लिश उर्दू का ऑप्शन आ रहा है, तो इसमें से कोई भी आप एक लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ देना है, यहाँ पर डेट मंथ ईयर आपको सेलेक्ट कर लेना है कैलेंडर से। इसके बाद आपका एज यहाँ पर शो हो जाएगा। एज की काउंटिंग यहाँ पर 31 मार्च 2023 से किया जाएगा। इसका जेंडर सेलेक्ट कर लीजिए, मेल फीमेल या जो भी आपका जेंडर है। और अगर आप ट्विंस यहाँ पर देख सकते हैं, ट्विंस ब्रदर या सिस्टर हैं तो यस करेंगे, नहीं तो इसको नो कर लीजिए नॉर्मल कैंडिडेट। और इसके बाद आपका मैरिटल स्टेटस पूछा जा रहा है, मैरिड या अनमैरिड आप सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद फादर्स नेम, मदर्स नेम आप फिलअप करेंगे और फिर नीचे आएंगे, आपको एड्रेस फिलअप करना है। एड्रेस में यहाँ पर सबसे पहले विलेज का नेम, पोस्ट ऑफिस का नेम और अपना लैंडमार्क फिलअप कर लीजिए। डिस्ट्रिक्ट आप अपना यहाँ पर फिलअप करेंगे और स्टेट का नेम सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी आप स्टेट के रहने वाले हैं। और इसके बाद अपना पिन कोड फिलअप कर लीजिए। इसके बाद प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस आपका सेम है तो यहाँ पर सेम एज पर आप क्लिक करेंगे, ये नीचे का डिटेल अपने आप फिलअप हो जाएगा, आपको फिलअप नहीं करना पड़ेगा। इसके बाद देख सकते हैं आपको नीचे आएंगे। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा एड्रेस आप यहाँ पर जीएसटी इनवाइसिंग के लिए सेलेक्ट करेंगे, तो दोनों ऑप्शन यहाँ पर प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस का, इसमें से आप एक सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर फीस अमाउंट आपका शो होगा, जो भी आपका अमाउंट है यहाँ पर शो हो जाएगा, 175 यहाँ पर शो हो रहा है। इसके बाद नीचे आप देखेंगे दो ऑप्शन आपको मिलेंगे, वैलिडेट डिटेल और सेव एंड नेक्स्ट का। तो सिंपली आप वैलिडेट डिटेल चेक पे क्लिक करके देख सकते हैं सारा डिटेल ओके है कि नहीं। इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्वालिफिकेशन डिटेल फिलअप करने के लिए आ जाएगा। क्वालिफिकेशन में देख सकते हैं सबसे पहले आपको एसएससी टेंथ का डिटेल देना है, तो यहाँ पर पासिंग का, पासिंग ईयर का आपको डेट, मंथ और ईयर सेलेक्ट करना है अपने सर्टिफिकेट से, और कितना परसेंटेज आपका परसेंटेज देना है। और इसके बाद यहाँ पर ग्रेड सेलेक्ट करना है, फर्स्ट क्लास, सेकेंड क्लास या थर्ड क्लास जो भी आपका है। इसके बाद यहाँ पर अगर आपने ट्वेल्थ किया है तो हाई सेकेंडरी किया है तो उसका डिटेल देंगे, कौन से सब्जेक्ट से या कौन से स्ट्रीम से किया है, और उसका जो है आप passing year, date, month, year देंगे, परसेंटेज देंगे और यहाँ पर ग्रेड सेलेक्ट करेंगे। ऐसे अगर आपने ग्रेजुएशन किया तो उसका भी डिटेल देंगे, और अदर क्वालिफिकेशन है आपके पास तो उसका डिटेल देंगे। तो सिंपली ये वैकेंसी टेंथ के बेस पे है, बाकी अगर आपके पास कोई क्वालिफिकेशन है तो आप दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर वर्क एक्सपीरियंस भी डिटेल अगर आपके पास कोई है तो आप इसका फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर जो भी आपका पोस्ट हो या जिस जगह आप काम करते हैं और कब से कब आप काम किए हैं, नेचर ऑफ ड्यूटी और वहाँ जॉब छोड़ने का रीजन आप यहाँ पर फिलअप करेंगे और कितने साल आपका एक्सपीरियंस है वो देंगे, और कोई और डिटेल है तो आप यहाँ पर ऐड मोर पर क्लिक करके उसको फिलअप कर सकते हैं। नीचे आएंगे, यहाँ पर देख सकते हैं आपसे एक ऑप्शन पूछा जाएगा कि आपको यहाँ पर जो एग्जाम का एग्जाम का प्री ट्रेनिंग प्री ट्रेनिंग अगर चाहिए तो यस कर सकते हैं, नहीं तो इसको नो रहने दीजिए। और फिर आपको लैंग्वेज के बारे में यहाँ पूछ रहा है कि कौन कौन सा लैंग्वेज आपको आता है, तो यहाँ पर सिंपली एक लैंग्वेज आपको फिलअप करना कंपलसरी है, जिस रीजन से आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ का लैंग्वेज, जैसे यहाँ पर यूपी से फिलअप करें तो हिंदी या उर्दू आपको आना कंपलसरी है, तो यहाँ पर उस लैंग्वेज का नाम और यहाँ पर आपको टिक करना है कि रीड करना, राइट करना और स्पीक करना आपको आता है। इसके अलावा अदर लैंग्वेज इंग्लिश अगर आता है तो इंग्लिश भी दे सकते हैं, और कोई लैंग्वेज आता है तो आप उसको फिलअप करेंगे और उस यहाँ पर टिक करेंगे। इसका नीचे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, वैलिडेट और डिटेल और सेव एंड नेक्स्ट, तो सिंपली आप इस पर क्लिक कर लीजिए सेव एंड नेक्स्ट पे। इसके बाद यहाँ पर फाइनल स्टेप आ जाएगा आपका प्रीव्यू का, सारा डिटेल आपका शो होगा, जो डिटेल आपने दिया है फोटो और बाकी डिटेल एक बार अच्छे से चेक कर लीजिए, क्योंकि सबमिट करने के बाद आपका कोई भी करेक्शन नहीं होगा। सारा डिटेल चेक करने के बाद यहाँ पर नीचे आएंगे, आपको देख सकते हैं I agree का ऑप्शन मिलेगा, I confirm का ऑप्शन मिलेगा, ये सभी पे यहाँ पर टिक कर लीजिए, तीनों ऑप्शन पे टिक मार्क कर लीजिए। और नीचे देख सकते हैं आपको कंप्लीट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा, तो सिंपली अब आपको कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको लास्ट में यहाँ पर दो ही ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ पर I agree पर क्लिक कर लीजिए और I confirm पे क्लिक कर लीजिए। और ये नीचे जो है अगर आपको नाम चेंजेस करना है या कुछ नाम गलत हुआ है तब आपको क्लिक करना है, नहीं तो इस पर नहीं टिक करना है। और यहाँ पर कंप्लीट रजिस्ट्रेशन में इसके बाद क्लिक करना है। इसके बाद देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पर आपको लेफ्ट थंब इंप्रेशन अपलोड करना है और उसके साथ हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन आपको अपलोड करना है। तो थंब इंप्रेशन आपका 20 से 50 के बी के बीच में होगा और आपका थंब इंप्रेशन 20 से 50 के बीच बीच में होगा और जो आपका हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन है वो भी जेपीजी फॉर्मेट में आपका 50 से 100 के बी के बीच में अपलोड होगा। अब बात करते हैं हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन जो है आपको कहाँ से मिलेगा, तो चलिए आपको दिखा देता हूँ क्या आपको हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन में कहाँ से मिलेगा और क्या लिखना है। तो फ्रेंड्स जो हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन है आपको पेज इसके नोटिफिकेशन डाउनलोड करेंगे और पेज नंबर 19 पे जब आप आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको जो मिल जाएगा यहाँ पर ये वाला ऑप्शन जो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ से आई से लेकर स्टार्ट हो रहा है, ये आपको लिखना है पूरा जो है आई से लेकर जो फिर कैंडिडेट का नेम और यहाँ पर रिक्वायर्ड तक आपको ये जो पूरा आपको अपने वाइट पेज पर ब्लैक पेन से आपको ये पूरा कंप्लीट लिखना है और इसी को आपको अपलोड करना है। इसके बाद यहाँ पर फोटो आपका थंब इंप्रेशन और जो हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन है वो आपको अपलोड कर लेना है, फिर नीचे आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड आपका लास्ट स्टेप आ जाएगा, आपका पेमेंट अमाउंट शो होगा और एक कैप्चा कोड फिलअप करके नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन मिलेगा। आप जो है सबमिट के लिए मतलब पेमेंट करने के लिए आप आगे बढ़ेंगे। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का पेमेंट का वेबसाइट ओपन होगा। यहाँ पर डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग या यूपीआई के माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं। अगर डेबिट कार्ड करते हैं तो डेबिट कार्ड सेलेक्ट करेंगे, कार्ड का नंबर और कार्ड का एक्सपायरी डेट यहाँ पर फिलअप करेंगे और उसका एक्सपायरी मंथ और सीवीवी कोड देंगे और यहाँ पर कार्ड होल्डर का नेम देंगे और मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे। आपके mobile पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी को फिलअप करेंगे और आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा।